Hello everyone, welcome back my video. तो आज मैं बना रही हूँ अचारी परवल, बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने परवल लिया था, जिसे आप देख सकते हो मैंने छील के इसे काट लिया है इस तरीके से। जो छोटा था उसे मैं भी ऐसे ही लंबा रहने दूँ, जो बड़ा था उसे मैं टुकड़ा कर दी हूँ। तो मैंने इसे धो के रख लिया छिलके काट के। अब मैं गैस ऑन करके एक पेन में डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल। तो ऑयल हमारा थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि मैं अचारी परवल बना रही हूँ तो इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है। मैं डाली हूँ इसमें थोड़ा सा जीरा, उसके बाद ली हूँ मैं हींग। तो हींग आप डाल सकते हैं इसमें, हींग हमारा डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे मैं छः से सात कली लहसुन की ली थी, वो भी डाल दी हूँ। चार प्याज ली हूँ मैं, उसे मैं चॉप कर ली थी, वो भी डाल दूँगी। और थोड़ा सा मैं हरी मिर्च ली थी, चार से पाँच हरी मिर्च ली हूँ, वो मैं डाल दूँगी इसमें। इन सबको मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। video अच्छा लगे तो video को लाइक करिएगा। तो आप देख सकते हो हमारा प्याज ब्राउन हो गया है, हमें इसी तरीके से रखना है। अब मैं ली हूँ पाँच टमाटर को मैं काट ली हूँ, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। टमाटर डाली हूँ तो टमाटर डालते ही इसमें मैं डालूँगी नमक, क्योंकि नमक टमाटर को अच्छी तरीके से गला देता है। यहाँ पे मैं नमक ली हूँ, वो भी डाल दी हूँ इसमें। तो नमक आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से डालें, जितना आपका सब्ज़ी है उतना आप इसमें नमक डालें। अब मैं ले रही हूँ कुछ सूखे मसाले, तो यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है। अब ले रही हूँ मैं थोड़ा सा हल्दी, देख रही हो आप, हल्दी भी मैं डाल दी हूँ। और यहाँ पे ले रही हूँ मैं थोड़ा सा मिर्च, तो मिर्च मैंने हरा भी डाला है तो इसलिए मैं थोड़ा सा ही मिर्च डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालूँगी, नहीं तो तीखा ज़्यादा बन जाएगा। इस सबको मैं अच्छी तरीके से दो मिनट के लिए भून लूँगी कि हमारा मसाला अच्छी तरीके से भून जाए। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा मीट मसाला। आप इसे स्किप भी कर सकते हो, पर ये डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका। थोड़ा सा मैं गरम मसाले मसाला ली हूँ, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। दोनों चीज़ डाल करके मैं इसे थोड़ा सा और भून लेती हूँ। आपको ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि मैं परवल डाल के फिर इसमें फ्राई करूँगी, बस थोड़ा सा इसे हमें भूनना है। तो हमारा ये भून चुका है, देख सकते हो आपको इसी तरीके से रखना है, ज़्यादा आपको नहीं भूनना है। अब मैं इसमें परवल डाल दूँगी जो रखी थी मैं काट के। तो मैंने सारा परवल इसमें डाल दिया है। अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिला देती हूँ। बहुत अच्छा बनता है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। जो परवल नहीं खाता होगा वो भी खाएंगे मांग मांग कर, इतना अच्छा बनेगा ये परवल।
देख सकते हो मैंने इसे अच्छी तरीके से मिला दिया है। ये हमारा मिल चुका है। मैं इसे ढक के पकाऊंगी क्योंकि परवल सीधने में थोड़ा टाइम लगता है पकने में, तो मैं इसे अच्छी तरीके से ढक के पकाऊंगी। गैस को मैं थोड़ा कम कर दी हूँ, गैस में तेज़ नहीं रखी हूँ। देख रही हो आप, ये हमारा थोड़ा बहुत हो गया, पर थोड़ा अभी और टाइम है। ये जो पानी है, पानी हमारा बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, इतना मैं इसे पकाऊंगी। तो मैं फिर ढक के इसे थोड़ी देर के लिए पका लेती हूँ। गैस आपको कम रखना है, कम गैस पे बहुत अच्छी तरीके से ये पकता है, नहीं तो आपका परवल जल जाएगा और अंदर तक ये पकेगा नहीं, कच्चापन इसमें रह जाएगी। तो हमारा पक के ये देख रहे हो रेडी हो चुका था। मैं इसमें थोड़ा सा धनिया ली हूँ, धनिया डाल दूँगी और आपको निकाल के दिखा रही हूँ कैसा हमारा अचारी परवल बना है। फिर मिलते हैं अगले video के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।